गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया होंगे, जिंदाबाद, जैसे भी रहिए बढ़िया रहिए, मस्त रहिए। ठीक है, देखिए करंट क्लास में आपका स्वागत है चाणक्य ट्यूटोरियल्स के माध्यम से। आइए इस पे फोकस करते हैं, आज की करंट का विषय क्या है। ठीक है, इसको नोट किया कीजिए आप लोग। ठीक, ओके, आइए देखिए, हाँ आइए देखिए, हमने यहाँ पे एक हेडिंग मेंशन किया है सिप्री, सिप्री है ना, सिप्री इसका फुल फॉर्म होता है Stockholm International Peace Research Institute. SIPRI हमने मेंशन किया है, इसका मतलब हिंदी में लिख देते हैं Stockholm International National Peace Peace Research Research Institute. ठीक, ये आपका एक संस्था है सिप्री, और ये संस्था कहाँ है? ये संस्था आपका स्वीडन में है, स्वीडन में। देखिए सिप्री, इनका काम क्या होता है? ये लोग क्या करते हैं कि डिफेंस से रिलेटेड, मतलब रक्षा से संबंधित जो भी आंकड़े हैं उसको प्रेजेंट करते हैं या प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, उसको लेकर थोड़ा बहुत आंकड़ों को रिसर्च करते हैं, फिर उसको प्रस्तुत करने का काम इनका होता है सिप्री का। ठीक है, ये इनका कार्य, कार्य होता है रक्षा से संबंधित कार्य क्या होता है? रक्षा से संबंधित बंधित आंकड़ों को प्रस्तुत करना, आंकड़ों को प्रस्तुत करना करना। अच्छा, हाल फिलहाल में इन्होंने आंकड़ा दिया है, आंकड़ा ये दिया है कि विश्व के कुछ ऐसे देश हैं, ठीक है, पाँच देशों को इन्होंने कहा है कि विश्व के पाँच ऐसे देश हैं जिनका टोटल रक्षा बजट पूरे विश्व का बासठ प्रतिशत है। इन्होंने ये कहा कि पाँच ऐसे देश हैं, है ना, बहुत बड़ी बात बोले, पाँच ऐसे देश हैं जिनका डिफेंस बजट, जिनका, जिनका रक्षा बजट, बजट कुल देशों के, कुल देशों का 62% है। ठीक है, अब इसमें कौन से देश है भैया जो इतने बड़े बजट वाले हैं? तो आपको पता है कि डिफेंस के क्षेत्र में बहुत मजबूत है आपका यूएसए अमेरिका, तो यूएसए टॉप पे है। ठीक है, उसके बाद दूसरे नंबर पे डिफेंस के क्षेत्र में बहुत मजबूत है चाइना, चाइना सेकंड नंबर पे है पहला। अब दूसरा कौन सा है? ये सिप्री का है, Stockholm International Peace Research Institute का डेटा है, स्वीडन की एक संस्था है। चीन, चीन के बाद कौन होगा भाई? भारत होगा, है कि नहीं? भारत भी कम थोड़ी ना है। ठीक है, भारत के बाद अगला कौन सा होगा? यूनाइटेड किंगडम, यूके। ठीक है, उत्तराखंड में समझ लीजिएगा। ठीक, और पांचवा, पांचवा कौन सा होगा यूके के बाद? यूके के बाद पांचवा नंबर जो है वो आपका रसा का है, रशिया, है ना, ये पांचवा नंबर। पांच ऐसे देश हैं जिनका टोटल रक्षा बजट पूरे विश्व का बासठ प्रतिशत है, बहुत बड़ी बात है। अब इसमें हम बात करेंगे कि भारत का डिफेंस बजट कितना है। भारत का रक्षा बजट है 76.6 बिलियन डॉलर का, ठीक है, बिलियन डॉलर का। मिलियन होता है, बिलियन होता है। मिलियन का मतलब ten to the power six, billion का मतलब होता है ten to the power nine, trillion का मतलब होता है टेन टू the power twelve. ठीक है, तो भारत का जो बजट है, डिफेंस बजट है, वो आपका 76.6 बिलियन डॉलर का है। ठीक है, या हम इसको अलग तरीके से अगर हम दर्शाएं तो 7.6 है ना, ten to the power nine dollar का। ठीक है, इतना बड़ा बजट है। अच्छा, एक चीज है डिफरेंस पिछले साल, ये इस साल का है, दो हजार, 2022 का आंकड़ा है। 2021 के अपेक्षा कितना प्रतिशत की वृद्धि हुई है इसमें? इसमें ठीक ठाक वृद्धि होती हुई है, मतलब 0.9% की वृद्धि हुई है, अच्छा खासा। ठीक है, 0.9% की वृद्धि हुई। तो ये SIPRI, Stockholm International Peace Research, देखिए आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पूछा हमेशा अक्सर जाता है कि डिफेंस क्षेत्र में कौन सी ऐसी एक संस्था है, इंटरनेशनल संस्था, जो रिसर्च करती है या फिर जो आंकड़े को प्रस्तुत करती है। तो आंकड़े का प्रस्तुत करने का काम कौन करता है? स्टॉकहोम, स्वीडन का आपका Stockholm International Peace Research Institute. ठीक है, ये हमारा पहला पॉइंट है, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको नोट बना लीजिए। ठीक है, अब आते हैं हम सेकेंडरी पॉइंट पे।
देखिए ये सब मैटर हैं जो बड़े अच्छे होते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे हमारा है आपका जायताड़ा। देखिए जायताड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट है। जायताड़ा क्या है? देखिए ये झारखंड का एक जिला है, स्पेसिफिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंडा, मतलब झारखंड का, झारखंड का स्पेशल जिला, जिला। अब भैया क्या है इसमें स्पेशल? ठीक है, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई झारखंड के जाय तो जायताड़ा में क्या है। तो जायताड़ा देखिए एक ऐसा जिला है, पहले आप ये जानिए, इसके बेसिक फीचर में जानिए कि छह लाख की आबादी है यहाँ पे, छह लाख की आबादी है, बेसिक फीचर की बात कर रहे हैं। और दूसरा यहाँ पे क्या है, छह ब्लॉक है, छह ब्लॉक है, छह लाख की आबादी, छह ब्लॉक। और टोटल अगर हम ग्राम पंचायत की बात करें तो 118 ग्राम पंचायत है, पंचायत जायताड़ा में। अब खास बात क्या है इस जिले का कि इस जिले के हर ग्राम पंचायत में, है ना, बहुत बड़ी बात है, इस जिले के हर ग्राम पंचायत में एक पुस्तकालय खोला गया है, है कि नहीं? इंपॉर्टेंट है ना। अब जायताड़ा मतलब 118 ग्राम पंचायतों में पुस्तकालय खोला गया है, हर पंचायत में, हर पंचायत में पुस्तकालय खोला गया है, खोला गया है। बड़ा इंपॉर्टेंट है एक चीज। इनका जो टाइमिंग है आपका 9 ए एम से लेके 5 पी एम के बीच है, at meridian to post meridian, ठीक है, ठीक। तो हर पंचायत में एक बहुत बड़ा पहल है, है कि, है कि नहीं विद्यार्थियों के लिए, कि मतलब हर पंचायत में एक पुस्तकालय हो। एक्चुअली देखिए, अ, पंचायत राइट्स में ये चीज आती है कि प्रधान अगर चाहे तो वो एक लाइब्रेरी अपने गांव के लिए डेवलप कर सकता है, ठीक है, पढ़ने के लिए, उसके लिए वो टैक्स भी जनरेट कर सकता है, या बहुत सारे ऐसे लाइबिलिटीज होते हैं, राइट्स होते हैं। लेकिन चूंकि इनिशिएशन की बात है, कौन प्रधान एक्टिव हो रहा है, कौन प्रधान नहीं एक्टिव हो रहा है, तो लेकिन जायताड़ा ये पूरा डिस्ट्रिक्ट एक्टिव है। 6 लाख की आबादी में 118 ग्राम पंचायतों में लाइब्रेरी बनी हुई है, बहुत बड़ी बात है। और सर्वे के लिए अच्छे अच्छे अधिकारी भी आते हैं यहाँ पे, I S P C S rank के अधिकारी आते हैं, वो देखते हैं कि किस तरह से इसका रेगुलेशन हो रहा है, क्या हो रहा है, है कि नहीं। बहुत बड़ा पहल है, बहुत काफी अच्छा लगा। हम ये न्यूज पढ़े तो हमको बहुत अच्छा लगा कि वाकई में मतलब, आ, चलो पूरे भारत भर में ना सही, किसी विशेष जगह पे इस तरह के पहल तो किए जा रहे हैं, है कि नहीं? ऐसा होना चाहिए, हर पंचायत में होना चाहिए, every panchayat should have rights, ठीक है। अब अगले तीसरे पॉइंट पर हम फोकस करते हैं। देखिए, एक पटवई एक जगह है, पटवई, ठीक है, आ, एक खास जगह है, ये आपका है रामपुर में, रामपुर में, ठीक है। देखिए एक्चुअली क्या है कि आपका, आ, आपने हाल फिलहाल में सुना, आप आ, हमेशा खबरों में रहा, अखबारों में हर जगह कि भारत सरकार के द्वारा अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। 75 साल के दौरान क्या-क्या परिवर्तन हुआ या इस 75वें साल में गवर्नमेंट क्या-क्या कर रही है, क्या-क्या इनिशिएशन ली, इस बात पे फोकस किया गया। तो पटवई एक रामपुर का एक ऐसा गांव है जहां पे भारत का पहला, भारत का पहला अमृत सरोवर खोला गया। भारत का पहला अमृत सरोवर खोला गया है ना। एक चीज और, रामपुर में टोटल इस अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में एक प्लान बनाया गया है कि टोटल पचहत्तर, पचहत्तर ऐसे जगहों के लोकेट किया गया कि जहां कभी तालाब, कभी पोखरा या इस तरह की चीजें थी, ठीक है, जो आज के समय में क्या हुआ, धीरे धीरे पट गई या बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो गई, बर्बाद हो गई। तो इस 75 तालाब पोखरों इनको फिर रिन्यूट करने के लिए, इनको पुनः है ना जीवन दान देने के लिए अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में ये प्रयास किया जा रहा है। अभी ये भारत का पहला अमृत सरोवर खोला गया, ऐसे ही रामपुर के क्षेत्र में 75 और खोले जाएंगे। एक बहुत बड़ी पहल है, है कि नहीं? 75 और, तो मतलब 75 तालाबों, मृत तालाबों, मृत तालाबों और पोखरों को, पोखरों को जीवित किया जाएगा, जाएगा। एक चीज और है, रामपुर जिले में एक बहुत बड़ा गांव है सिंधी खेड़ा, सिंधी खेड़ा, वहां पे एक बहुत बड़ा पोखरा है। दूसरे नंबर पे इसको प्रोजेक्टाइल किया गया, इसको प्रोजेक्ट, इस पे प्रोजेक्ट काम कर रहा है, मतलब इसको पुनर्जीवित करने का काम किया जा रहा है। तो एक बहुत बड़ा पहल है। देखिए पोखरे और तालाबों से क्या होता है कि वाटर लेवल मेंटेन रहता है, और आसपास ह्यूमिडिटी रहती है, मतलब आसपास क्या होता है, आर्द्र भूमि होती है, मतलब ह्यूमिड एरिया होती है। आर्द्र भूमि की वजह से देखिए दो तरीके से काम करते हैं। एक तो गर्मी में क्या होता है कि पोखरों और तालाबों के संपर्क में आके गर्म हवाएं ठंडी होती हैं, है ना, तो एक रिलैक्स का काम करती हैं। गर्मी के दिनों में, सॉरी जाड़े के दिनों में आसपास जो कार्बनिक मटेरियल होते हैं इनके सड़ने की वजह से, पोखरे और तालाबों के आसपास सड़ने की वजह से, मिट्टियों में नमी होने की वजह से वहां से कुछ मीथेन गैस निकलती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है कि टेम्परेचर गर्म रहता है। तो ये दोनों के मतलब आपके गर्मी के लिए भी एसी का काम करता है और आपके सर्द के लिए भी ब्लोअर का काम करता है कि नहीं। जबरदस्त होता है पोखरे तालाब, बहुत अच्छे होते हैं। तो ये एक बहुत बड़े जीवों के लिए हैबिटेट सेंटर, आवासीय क्षेत्र होते हैं। इसमें रेंगने वाले प्राणी, उड़ने वाले प्राणी, सरीसृप, रेप्टाइल वर्ग या दुनिया भर के प्राणी यहाँ पे सर्वाइव करते हैं। और एक चीज और है, वाटर लेवल तो बढ़िया रहता ही है, उसके अलावा बच्चे कूदते फांदते मजा मस्ती करते हैं, ये तो मटर गश्ती एक अलग मैटर है। तो पोखरों का होना बड़ा जरूरी है। आज के ये हमारे सोसाइटी में, हमारे सिविलाइजेशन में इसका बड़ा इंपॉर्टेंस ही था। आप देखेंगे ऋग्वैदिक से लेके बाकी आगे तक की पांचवी, छठी, सातवीं शताब्दी तक इनका वर्णन किया गया है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे ये समाप्ति की ओर पे, मॉडर्नाइजेशन युग में पूरे के पूरे समाप्त हो गए। लोगों ने पोखरों तालाबों का महत्व को नकारा और पाट डाला। तो अब ये रिनोवेशन का काम चल रहा है, बहुत अच्छी चीज है, ठीक है। पटवई, thanks to Rampur, है ना। अगले पॉइंट पे हम आते हैं। देखिए हाल में एशियन हाँ, कुश्ती चैंपियनशिप हो रहा है। एशियन कुश्ती चैंपियनशिप हो रहा है। अब 2022 देखिए, ये 2021 में भी हुआ था, ठीक है। 21 में कहां पे हुआ था? कजाकिस्तान में। 2020 में भी हुआ था, कहां पे हुआ था? दिल्ली में। अब 2022 वाला कहां पे हो रहा है? 2022 वाला हो रहा है मंगोलिया में। मंगोलिया, इसकी राजधानी है उलान बटोर। अच्छा, हमारे यहां इस तरह के नाम किसी को देखे तो लगेगा कुछ बटोने, कुछ संग्रहण करने की बात है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। उलान बटोर, तो यहां पे एक चैंपियनशिप हो रहा है और कुश्ती चैंपियनशिप, इसमें भारत ने अब तक 17 मेडल जीता है, मेडल, जिसमें क्या है कि एक गोल्ड है, ठीक है, पाँच सिल्वर हैं और बाकी क्या है, ब्रॉन्ज है। कितने बच गए, पाँच एक छह ग्यारह कांसा ब्रॉन्ज है, ठीक है। एक, एक गोल्ड, पाँच सिल्वर और ग्यारह कांसा। और इसको एक गोल्ड को किसने जीता है, रवि कुमार। रवि कुमार कितने, 57 किलोग्राम भार वर्ग में। हालाँकि ये ऐसे व्यक्ति हैं कि इन्होंने कजाकिस्तान में भी जीता था, इन्होंने दिल्ली में भी जीता था, मतलब ये तीसरी बार है, थर्ड टाइम है ये जो एशियन चैंपियनशिप, कुश्ती चैंपियनशिप में ये गोल्ड जीत रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। चलिए इसको थोड़ा सा फिल कर दीजिए, आगे पॉइंट पे बात करते हैं। रवि कुमार जी अपना टाइटल लगाते हैं, रवि कुमार दाहिया, ठीक है। हम अगले पॉइंट पे आते हैं। अब आपका जो इंपॉर्टेंट है, देखिए का एक अभी हाल में खबर आया कि आगरा एक ऐसा शहर है भारत का, भारत का पहला ऐसा शहर है, ठीक है, जहाँ पे सीवेज को साफ करने के लिए नीदरलैंड सरकार की मदद ली गई है ना, मतलब आगरा, आगरा। भारत और नीदरलैंड का एक सहयोग है ना, एक म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन डेवलप किया गया आगरा में। और इसका पर्पस, उद्देश्य क्या है? उद्देश्य यह है कि सीवेज की सफाई, की सफाई। एक चीज देखिए कि जो नदियों के पोल्यूशन में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन आपका सीवेज क्या होता है, सबसे बड़ा कहा जाता है कि मतलब 63% कंट्रीब्यूशन इन्हीं का होता है, ठीक है, ठीक मैक्सिमम। हालाँकि अगर सीवेज के बाद अगर देखा जाए तो इंडस्ट्रियल सेक्टर का कंट्रीब्यूशन होता है और तीसरे नंबर पे एग्रीकल्चर। मतलब हम कहें कि नदियों को गंदा करने में, करने में किसका हाथ होता है, तो सीवेज, घरों से निकले जो नाले होते हैं, गंदगियाँ होती हैं, वो होती है। उसके बाद ग्रेटर देन अगले नंबर पे औद्योगिक क्षेत्र होते हैं, क्षेत्र होते हैं। ध्यान रखिएगा, ये दूसरे पॉइंट पे आता है। कई बार लड़के इसी को ट्रिक कर देते हैं एसएससी में और बाकी जगहों को क्वेश्चन पूछा हुआ है ये, ठीक है। नदियों के प्रदूषण में सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन किसका होता है? तो औद्योगिक क्षेत्र, उसके बाद कृषिगत क्षेत्र आएंगे। कृषिगत क्षेत्र मतलब एग्रीकल्चर, ठीक है। तो अब सीवेज के सफाई को लेकर आगरा में एक प्लान बनाया गया। वो प्लान बनाया गया कि वैक्यूम क्लीनर द्वारा सफाई की जाएगी। कैसके द्वारा? वैक्यूम क्लीनर द्वारा। Vacuum cleaner, by vacuum cleaner, ठीक है। वैक्यूम क्लीनर, इस टेक्नोलॉजी में क्या होगा कि सीवेज से क्या होगा कि हर मटेरियल को अलग कर लिया जाएगा, डिफरेंशिएट। अभी सीवेज में क्या होता है कि पूरा पूरा कार्बनिक मैटर, नॉन कार्बनिक मैटर, मतलब कार्बनिक तत्व, अकार्बनिक तत्व सारे के सारे एक फ्लो में जाके, है ना, नाले या उसमें गिरते हैं। लेकिन अब क्या होगा कि उनको सेपरेट किया जाएगा, है ना, सेपरेट किया जाए, वैक्यूम सेपरेट करके उनको डिस्चार्ज किया जाएगा, ठीक है। मतलब इस तरीके से तो कंप्लीट सफाई हो जाएगी। ये नीदरलैंड गवर्नमेंट के सहयोग से होता है, ठीक है। एक चीज अब जान लीजिएगा, जो सीवेज होते हैं, सीवेज में कार्बनिक तत्वों के सड़ने की वजह से यहां पे भारी मात्रा में अमोनिया और मेथेन गैस भी बनते हैं भारी मात्रा में। तो सीवेज काफी डेंजरस होता है जहां पे घुटन होती है मेथेन अमोनिया की वजह से। कई बार आप पढ़े होंगे अक्सर कि आग लग गई सीवेज में, तो वो इन्हीं दोनों गैसों के प्रेजेंस की वजह से होता है ऐसा, ठीक है। एक चीज तो नदियों के प्रदूषण में सबसे बड़ा किसका कंट्रीब्यूशन है? सीवेज का। सेकेंडरी नंबर पर औद्योगिक, तीसरे नंबर पे एग्रीकल्चरल सेक्टर है ना, इंपॉर्टेंट, ठीक। आगरा तो ये एक अच्छा पहल है भारत और नीदरलैंड गवर्नमेंट के द्वारा म्यूचुअल कोऑर्डिनेशन के द्वारा, ठीक है। एक चीज चलिए फर्दर मतलब अगले उस पर आप फोकस करते हैं। देखिए इसका नाम सुने होंगे गगन। ये आपका कहते हैं कि यह स्वदेशी, स्वदेशी जीपीएस, हाँ आपका ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, यह स्वदेशी जीपीएस सिस्टम है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम्स है ना, स्वदेशी, स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम या कह सकते हैं, गेशन तंत्र है ना, इसको कहा जाता है जियो ऑगमेंटेड, ऑगमेंटेड सिस्टम, सिस्टम गगन। हाल में क्या हुआ, इंडिगो, इंडिगो एक ऐसा जेट प्लेन है, इंडिगो, इंडिगो कंपनी ने अपना एक जेट प्लेन गगन, गगन सैटेलाइट, मतलब इस जीपीएस सिस्टम को आधार या इसकी सहायता लेकर इंडिगो को है ना, अ, नीचे उतारा, मतलब आपका लैंड डाउन किया गया है इनको, ठीक है। एक चीज तो बहुत बड़ा मतलब एक सफलता है। और, अ, ऐसा करने वाला जो भारत है, भारत यूएसए, जापान, भारत तीसरा देश है। क्या, क्या करने वाला कि मतलब इसके इंडिया देश की एक कंपनी है ना, एयरबेस कंपनी, उसने भारत के स्वदेशी नेविगेशन तंत्र का इस्तेमाल करके अपने फ्लाइट को जमीन पे उतारा, लैंडिंग कराई, है ना, सक्सेसफुल लैंडिंग मीन्स एक बहुत बड़ी बात है। अब देखिए गगन का जो वो किया गया था, इसको, अ, इसका जो लॉन्च किया गया था ये 2001 में किया गया था, हालाँकि 15 सालों के लिए था, लेकिन अभी भी वर्किंग उसमें है, ठीक है। ये चीज गगन मतलब स्वदेशी आपका, ये ऐसा करने वाला भारत तीसरा देश है, है कि नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम अगर डेवलप हो गया है, अच्छी तरीके से काम कर रहा है, रन कर रहा है, तो इसके बहुत सारे बेनिफिट आपको, अ, बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे, ठीक है। एक चीज है, तो हम अगले पॉइंट पे फोकस करते हैं। हाँ आइए आगे पॉइंट पे आते हैं। आगे एक किताब है, देखिए चाइनीज स्पाइस। देखिए इस किताब की खास बात है, हम आपको बता रहे हैं क्या है। Chinese spies from, spies from chairman Mao. क्योंकि हम हिंदी में लिख रहे हैं चेयरमैन, ज्यादातर विद्यार्थी हिंदी मीडियम के हैं, हिंदी भाषा जिंदाबाद। चेयरमैन माओ टू जिनपिंग। देखिए ये रोजर फैलिगेट की किताब है, ये एक्चुअली रोजर फेलिगेट की किताब है। ये फ्रांस के एक राइटर हैं, फ्रांस के राइटर हैं, ठीक है। इन्होंने एक किताब लिखा Chinese spies from chairman Mao to Jinping. इससे आपको क्या समझ में आ रहा है? अभी तक देखिए, है ना, माओ से तुंग से लेके आपका ये पूरा जिनपिंग तक जितने भी प्रेसिडेंशियल रूल रहा है उसके बारे में ये पूरा एक डिटेल्स देता है आपका, ठीक है, डिटेल्स देता है, बताता है कि इनके प्रेसिडेंशियल रूल में क्या-क्या चीजें घटना हुई है, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। रोजर फेलिगेट ये फ्रांसीसी, आ, एक राइटर थे, एक्चुअली ये पत्रकार भी थे, तो इन्होंने पूरा एक संकलन बनाया अपने, आ, रेडिकल जर्नलिज्म के दौरान, रेडिकल जर्नलिज्म के दौरान कि अब तक चाइना के जितने भी मतलब जैसे जैसे प्रेसिडेंट हुए माओ से लेके जिनपिंग, तो इन्होंने क्या क्या, अ, चेंजिंग लाया या इनके समय में क्या क्या पॉजिटिव रहा, क्या क्या निगेटिव रहा, इन सब का एक डिस्क्रिप्शन इसमें दिया गया है। एक चीज और हम आपको बता दें कि हमारे भारत के एक, अ, व्यक्ति हैं, उनका नाम है विक्रम सूद। इस पुस्तक के लिए उन्होंने प्रस्तावना लिखा, प्रस्तावना मीन्स प्रियम्बल, ठीक है। प्रस्तावना में क्या होता है कि आप पुस्तक का एक सेंट्रल आइडिया उसमें आप देखते हैं। प्रियम्बल मीन्स एक पुस्तक का पूरा सेंट्रल आइडिया कि इस पुस्तक, ये पुस्तक आपको क्या बताना चाह रही है, क्या कहना चाह रही है। और जो विक्रम सूद थे ये रा के एक अधिकारी थे पूर्व। रा means research analysis wings, research analysis wing, research analysis wing, इसके ये हेड हुआ करते थे विक्रम सूद, मतलब एक प्रमुख अधिकारी थे, सॉरी। तो अब एक चीज और, रिसर्च एनालिसिस से जुड़े थे, तो चूंकि इन्होंने काम किया है चीन में बहुत सारी चीजें, तो इनके नॉलेज में बहुत सारी चीज, तो इन्होंने अपना एक प्रियम्बल तैयार किया। उस प्रियम्बल को रोजर फेलिगेट ने अपने किताब में रखा और फिर उसको एक कलेक्शन बना के प्रस्तुत किया गया। बड़ी अच्छी किताब है रिसर्च एनालिसिस विंग। आ, हम भी पढ़ना चाहेंगे कि आखिर में चीन के प्रेसिडेंशियल रूप में क्या-क्या हुआ है, क्या-क्या नहीं हुआ है, ठीक है। एक चीज और हम बता दें, रा चूंकि ये भारत की खुफिया एजेंसी है, है ना, और कैसे काम करती थी आप लोग इससे रिलेटेड बहुत सारी मूवियां, बहुत सारी चीजों को देखे होंगे। ये भारत की खुफिया एजेंसी है, क्या-क्या बाहर के लोग भारत के बारे में क्या-क्या सोच रहे हैं, या भारत के, अ, जो एक्टिव बॉडी है वो क्या-क्या बाहर के बारे में सोच रहे हैं, वो भी डिफेंस से रिलेटेड, बाउंड्री से रिलेटेड, ठीक है, सूचना इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सारी चीजों से रिलेटेड। तो इसके लिए रा की स्थापना के 1968 में किया गया था। रा की स्थापना, वो दिन था 21 सितंबर 1968। रिसर्च एनालिसिस विंग्स, है ना, ये चीज आपका। एक चीज और, इनका एक कथन है, बड़ा अच्छा कथन है, सर्वे रक्षित रक्षित है, सर्वे रक्षित रक्षित है, एक बड़ा अच्छा कथन है, है ना, ठीक है। सर्वे, अब इसमें एक कंटेंट, एक, अ, वैदिक कंटेंट है, धर्मे रक्षित रक्षित है, ठीक है, इसी कंटेंट का ये सिनोनिम्स है, ठीक, धर्म। तो ये हमारा आज का इंपॉर्टेंट पॉइंट रहा है, ठीक है, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको आएंगे, है ना। एक चीज चलिए फिर, अ, इसको नोट्स बनाइए, देखिए। Thanks for watching, good evening.